Hello students, welcome to ixambee and this is SSCBee YouTube channel. अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please subscribe the channel and bell icon को जरूर दबाएँ ताकि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC CHSL का memory based paper, memory based questions. This is part 2। अगर आपने Part 1 वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। और बहुत कम टाइम बचा है इसकी प्रिपरेशन में। सो स्टूडेंट्स, हमने SSC CHSL का ऑनलाइन कोर्स जो है वो लॉन्च कर दिया है। सो इस कोर्स के अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा, 300 से ज़्यादा वीडियो लेसन्स मिलेंगे आपको, 125 प्लस से ज़्यादा नोट्स मिलेंगे पीडीएफ फॉर्म के अंदर। टीयर 1 के लिए आपको 20 full length mock test, practice test मिलेंगे। इवन टीयर 2 डिस्क्रिप्टिव के लिए भी आपको यहाँ 5 टेस्ट मिलेंगे, जिसका इवैल्यूएशन होगा फैकल्टी के द्वारा, वो आपको बताएँगे कहाँ पे आपकी गलती है, पूरा फीडबैक आपको मिलेगा। 8000 से ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन यहाँ पे मिलेंगे, जो कि chapter test, section test, mock test, हर वीडियो के साथ भी आपको क्वेश्चंस मिलते हैं, तो काफी क्वेश्चन यहाँ प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे। इसके अलावा चैप्टर टेस्ट, सेक्शन टेस्ट भी इसके अंदर है और लाइव सेशंस भी होंगे, लाइव डाउट क्लैरिफिकेशन सेशन होंगे, जिसमें आप टीचर्स के साथ अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और वो आपको वहां पे बेसिक से भी पढ़ाएँगे। सो, जल्दी से एनरोल कर लीजिए। अगर आप इस कोर्स के बारे में और ज्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो एक डिस्क्रिप्शन में फॉर्म का लिंक है, वो भर दीजिए, तो हमारी टीम आपको कॉल करेगी और अगर आप कुछ गाइडेंस चाहते हैं तो वो पूछ सकते हैं इस कोर्स के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने ये क्वेश्चन आपसे पूछा था, तो इसका क्या आंसर आएगा स्टूडेंट? तो इसका आंसर है 45 degree. Tan theta plus cot theta is equal to 2 दिया हुआ है, थीटा जो है वो 0 से 90 के बीच में है, तो थीटा की वैल्यू आपको निकालनी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार SSC में ये रिपीट होता है और ट्रिग्नोमेट्री के कम से कम आपको 4-5 क्वेश्चन मिल जाते हैं एग्जाम में। तो आइए देखते हैं इसको कैसे करना है। देखिए, जब भी आपको ये चीज मिले tan plus cot is equal to 2, अगर आप ध्यान से देखिए tan और cot जो है वो इनवर्स है, तो जब भी आपको ये चीज मिले कि दो नंबर्स हैं और वो एक दूसरे के इनवर्स हैं और उसका टोटल आपको 2 मिलता है, तो जब भी आपको ये मिले कि x plus one by x is equal to 2 है, तो आप हमेशा याद रखिए इस केस में x की वैल्यू 1 होती है। ऐसा कौन सा नंबर है जिसके अंदर उसका इनवर्स जोड़ने पे 2 आए, तो ऐसा नंबर सिर्फ 1 होता है। ये एक प्रॉपर्टी है जो अलजेब्रा में पढ़ते हैं, इसको आप अलग से याद रखें। अगर यहाँ पे माइनस टू दिया होता तो x की वैल्यू फिर माइनस वन हो जाती, अभी प्लस टू दिया हुआ है तो x की वैल्यू 1 है, मतलब ये दोनों नंबर 1 1 हो गए तभी ये 2 आएगा। It means tan plus cot ये इनवर्स है और इसका टोटल 2 दिया हुआ है, तो आप याद रख लीजिए tan थीटा की वैल्यू यहाँ पर 1 होगी। और 0 से 90 के बीच में tan थीटा वन कब होता है? अगर आप टेबल का यूज करें तो tan 45 पे वन होता है। अब आप कंपेयर करके बता सकते हैं कि थीटा की वैल्यू आ गई 45 डिग्री। तो ये इसका आंसर था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। X minus y is equal to sixteen दिया है, x इंटू वाई एटी दिया है, आपको x square plus y square निकालना है। तो इसमें आप क्या यूज करेंगे? आप x माइनस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यूज करेंगे, जिससे आपको वैल्यू मिल जाएगी। X माइनस वाई का होल स्क्वायर होता है x square plus y square minus two x y. तो देखिए x माइनस वाई हमें पता है, एक्स वाई भी पता है, और ये x square plus y square निकालना है, तो बाकी दोनों चीजें पुट करेंगे तो तीसरी टर्म निकल जाएगी। तो x माइनस वाई कितना है? 16 पुट कर देते हैं, तो यहाँ 16 का स्क्वायर हो गया, is equal to x square plus y square हमें निकालना है, minus two into x y है और एक्स वाई की वैल्यू 80 है, तो ये 16 का स्क्वायर आ गया 256 is equal to x square plus y square minus one sixty, इसको उधर ले जाते हैं तो प्लस हो जाएगा, x square plus y square की वैल्यू क्या हो जाएगी 256 में अगर आप 160 ऐड कर देंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। तो ये 416 इसकी वैल्यू आ जाएगी ऐड करके। अब नेक्स्ट देखते हैं अलजेब्रा के ऊपर एक और question. X plus y is equal to four, x into y is equal to two, y plus z is equal to eight, y z is equal to eight, z plus x is equal to six, z x is equal to four. और आपसे पूछा है ये कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y क्या होगा। ध्यान से देखिए, ये, ये एक फॉर्मूले में टर्म आती है, लेकिन वहां पे एक्स वाई जेड भी होता है, यहाँ पे जेड भी होता है। तो ऐसा एक फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इसका फॉर्मूला है, ना कि इसका फॉर्मूला है। तो यहाँ एक्स वाई जेड भी होता है, इसका एक फॉर्मूला होता है, वो होता है x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z और माइनस जेड एक्स। तो ये क्यूब वाला एक फॉर्मूला आप याद रख लीजिए। देखिए अगर आप x प्लस वाई, अगर आप ये जानते हैं x plus y plus z, अगर आप ये भी जानते हैं, और अगर आप इसमें से माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये भी अगर आपको पता हो और एक्स वाई जेड पता हो, तो ये सारी चीज पुट करके आप ये निकाल सकते हैं। अगर आप ये निकाल लेंगे तो आपका इतना पार्ट निकल जाएगा, और माइनस थ्री एक्स वाई के लिए एक्स वाई आपको पता ही है तो वो पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो इसमें देखिए X plus y plus z शायद आपको मिल जाएगा। कैसे? आपको x प्लस वाई पता है, आपको y प्लस z पता है, आपको z प्लस x पता है, तो इन तीनों को ऐड कर देते हैं। इन तीनों को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा? टू एक्स, टू वाई और टू जेड, सब दो दो बार हो जाएगा। और राइट साइड में ऐड करके क्या होगा? Four plus eight twelve plus six eighteen. तो यहाँ से अगर इसका हाफ कर दें तो x plus y plus z की वैल्यू कितनी आ गई? नाइन। तो इसकी वैल्यू नाइन आ गई है। और अगर इनमें से हम माइनस कॉमन ले लें तो ये रह जाएगा minus x y plus y z plus z x, और इसकी वैल्यू भी हमें मिल जाएगी बाकी तीनों को ऐड करके। एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स को अगर हम ऐड कर लेते हैं तो two into eight into four, sorry add करना है, two plus eight plus four, ये आपका आ गया फोर्टीन। अब सिर्फ हमें ये बताना है x square plus y square plus z square, और एक हमें ये भी निकालना है एक्स वाई जेड। अब x square plus y square plus z square कैसे निकलेगा? हमें एक फॉर्मूला पता है, x plus y plus z का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus y z plus z x. इसमें से हमें ये मिल सकता है अगर बाकी दोनों चीजें पता हो, और शायद वो पता है x plus y plus z कितना है नाइन, नाइन पुट कर देते हैं यहाँ पे, और x y plus y z plus z x कितना है ये हमने अभी निकाला था फोर्टीन। तो नाइन का स्क्वायर हो गया eighty one is equal to x square plus y square plus z square plus fourteen into two हो गया ट्वेंटी एट। तो इसको उधर जाके माइनस कर देते हैं, यहाँ से x square plus y square plus z square की वैल्यू आ गई माइनस करके फिफ्टी थ्री। एटी वन में से ट्वेंटी एट हमने माइनस कर दिया फिफ्टी थ्री, यानी कि ये टर्म भी हमारे पास आ गई है क्या फिफ्टी थ्री। अब हमें सिर्फ क्या चाहिए एक्स वाई जेड। ये कैसे मिलेगा? X into y into z. देखिए हमारे पास क्या है, एक्स वाई है, हमारे पास वाई जेड भी है, हमारे पास जेड एक्स भी है, ठीक है। तो अगर हम इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें तो x square y square z square की वैल्यू आ जाएगी। तो ये मल्टीप्लाई करके आपके पास वैल्यू आ गई कितना सिक्सटी फोर। तो यहाँ से एक्स वाई जेड की वैल्यू आ गई कितना एट। किसका स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है एट का ना, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू आपके पास आ गई है एट, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, तो x cube plus y cube plus z cube minus में हमारे पास है थ्री एक्स वाई जेड, इसकी वैल्यू एट थी, is equal to x plus y plus z की वैल्यू नाइन थी into x square plus y square plus z square की वैल्यू फिफ्टी थ्री है माइनस इसमें से माइनस कॉमन ले लिया तो बच गया x y plus y z plus z x, इसकी वैल्यू फोर्टीन थी। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो गया नाइन इंटू थर्टी नाइन जो कि हो जाएगा थ्री फिफ्टी वन और ये जो माइनस का ट्वेंटी फोर है इसको उधर ले जाते हैं तो ऐड करके आपके पास जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी थ्री सेवेंटी फाइव। तो इसका आंसर आ गया आपके पास थ्री सेवेंटी फाइव। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं अलजेब्रा का। X plus one by x plus one by x का जो स्क्वायर है वो आपको थ्री दिया हुआ है और आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो ये भी एक प्रॉपर्टी है, अगर आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, अगर दोनों तरफ रूट लेंगे तो यहाँ पे रूट कैंसिल हो जाएगा, तो x plus one by x की वैल्यू आ गई रूट थ्री। तो जब भी आपको ये दिया हो तो एक चीज याद रखिएगा कि उस केस में जो x की पावर सिक्स होती है उसकी वैल्यू होती है माइनस वन, और अगर x की पावर सिक्स माइनस वन है तो जब भी x की दो कंसेक्यूटिव पावर का सम करना होगा, जैसे x की पावर सिक्सटी सिक्स यहाँ पे है और सिक्सटी भी यहाँ पे है, ऐसे केस में अगर आप पहली टर्म को देखेंगे तो ये सिक्स की पावर इलेवन है और दूसरी जो है वो सिक्स इंटू टेन है, तो ये माइनस वन की पावर ऑड है, माइनस वन आएगा, और ये माइनस वन की पावर इवन है तो ये प्लस वन आएगा, तो हमेशा इन दोनों का टोटल जीरो होगा। यानी कि जब भी आपको ये दिया हो x plus one by x is equal to root three, तो याद रखिए x की पावर सिक्स वहां पे होता है माइनस वन, और जो भी दो नंबर x की पावर के अंदर हैं अगर उन दोनों में सिक्स का गैप है तो एक माइनस वन होगा एक प्लस वन, तो इनका टोटल जीरो आएगा। अगर आप ध्यान से देखें थर्टी सिक्स और थर्टी में भी सिक्स का गैप है तो इनका टोटल भी जीरो आएगा, यानी कि हमारा आंसर ये मिडल वाला रह गया x की पावर फोर्टी एट, और इसको हम वो ब्रेक करके लिख सकते हैं सिक्स इंटू एट। अब हम x की पावर सिक्स की वैल्यू यहाँ से पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन की पावर एट यानी कि प्लस वन। तो ये रूल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन रिपीट होता है पेपर में। सो स्टूडेंट्स, अब आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में बताना है। A cube plus b cube is equal to twenty है, a plus b is equal to five है, तो a की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर का आंसर क्या होगा, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। सो, हम आगे के क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। स्टूडेंट्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है तो, बेल आइकन को जरूर दबाएं एंड हमारे ऑनलाइन कोर्स को जरूर देखें जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड ixambee पे सारे मॉक टेस्ट फ्री मिलते हैं, जरूर ट्राई करें। Thank you, thanks for watching.